दोस्तों, एक बार देवी सरस्वती ब्रह्मदेव के पास आकर उनसे पूछने लगती है, हे स्वामी, आपने सृष्टि की रचना की है। आपने अपने मन से तथा शरीर के पृथक पृथक अंग से अनेक ऋषि मुनियों को प्रकट किया है तथा अनेक सुंदर सुंदर अप्सराओं, गंधर्व तथा देवताओं को भी प्रकट किया है। आपने ही स्त्री को सौंदर्य और चंचल प्रदान की है, किंतु हे प्रभु, स्त्री में ही गर्भ की उत्पत्ति क्यों होती है? संसार में केवल स्त्री ही गर्भधारण क्यों करती है? इसके पीछे क्या कारण है? ये कष्ट केवल स्त्री को ही क्यों सहना पड़ता है? तब ब्रह्मा जी मुस्कुराते हुए कहते हैं, हे देवी, आज आपने उचित ही प्रश्न किया है और यह बात सत्य है कि संसार में सभी रोग और कष्टों से बढ़कर गर्भधारण का कष्ट होता है। गर्भ धारण करने में स्त्रियों को अधिक ही पीड़ा होती है। इस विषय में मैं आपको एक प्राचीन रहस्य सुनाता हूँ, जिसे आप ध्यान से पूरा सुनिए। जो भी स्त्री इस katha का श्रवण करती है उसे अत्यंत गुणवान तथा रूपवान पुत्र की प्राप्ति होती है। तब देवी सरस्वती कहती है, हे प्रभु, मैं इस katha को ध्यानपूर्वक सुनूंगी, कृपया आप इस katha को मुझे कहिए। तब ब्रह्मा जी कहते हैं, हे देवी, पुलस्त्य का जन्म मेरे कान से हुआ था। पुलस्त्य मेरे मानस पुत्रों में से एक है। मैंने उसे अनेक प्रकार की विद्याएं प्रदान की तथा उसके प्रकट होने का उद्देश्य उसे समझाया। फिर मैंने उसे संसार के कल्याण के लिए तपस्या करने का उत्तम कार्य सौंप दिया। मेरी ही आज्ञा से सतयुग में महर्षि पुलस्त्य सुमेरु पर्वत के उच्च बिंदु पर तपस्या करने के लिए चला गया। वहां पे आश्रम का निर्माण करके पुलस्त्य घोर तप करने लगा। उसी समय अनेक गंधर्व, देवताओं, दानव तथा अप्सराएं उस स्थान पर विचरण करने के लिए आया करते थे। उन सभी की दृष्टि पुलस्त्य पर पड़ी तो वह सभी उनकी चेष्टा करने लगे। उन्होंने पुलस्त्य की तपस्या में अनेक प्रकार के विघ्न उत्पन्न करने का प्रयास किया। खेल खेल में अप्सराएं पुलस्त्य के तप को भंग करने का प्रयास करने लगी, उनकी तपस्या में बाधा निर्माण करने लगी। तभी पुलस्त्य ने क्रोध में आकर वहां पर उपस्थित सभी अप्सराओं और गंधर्व को ये चेतावनी दे दी, आज के बाद जो भी प्राणी उनके सामने आएगा और उनकी तपस्या में विघ्न डालेगा वह गर्भ धारण करेगा। पुलस्त्य की ऐसी कठोर वाणी सुन के समस्त अप्सराएं, गंधर्व आदि भयभीत हो गए और वहां से डर के दूर भाग गए। उसी समय में पर्वत के गंधर्व में ऋषि तृणबिंदु की कन्या मेनका अपने माता पिता के साथ निवास करती थी। वह महर्षि पुलस्त्य की कहे गए वचन को नहीं जानती थी। फिर एक दिन वह अपनी सहेलियों को खोजते हुए सुमेरु पर्वत के उस स्थान पर चली गई जहां पर ऋषि पुलस्त्य तपस्या कर रहे होते हैं। तृणबिंदु की कन्या अपनी सहेलियों को पुकारते हुए पुलस्त्य के आश्रम में पहुंच गई। मेनका महर्षि पुलस्त्य के सामने आकर खड़ी हो गई तो उनकी दृष्टि उस स्त्री पर पड़ी।
महर्षि पुलस्त्य की दृष्टि पड़ते ही पुलस्त्य के श्राप का प्रभाव उस पर पड़ने लगा। तत्काल ही उसका शरीर पीला पड़ने लगा और वह उसी क्षण गर्भवती हो गई। अचानक स्वयं के शरीर में इस प्रकार का विचित्र बदलाव देखकर मेनका अत्यंत घबरा गई। उतने में ही उनकी सखियां उस स्थान पर आ गई तो मेनका ने उन्हें उस घटना के बारे में बता दिया। तब मेनका की सहेलियां उन्हें लेकर उनके पिता के घर पर चली गई। वहां जाकर मेनका ने अपने पिता को सारी बात बताई। अपनी पुत्री की ये बात सुनकर महर्षि तृणबिंदु को बड़ा ही दुख हुआ। तब उन्होंने ध्यान लगाकर सब कुछ देख लिया तो उन्हें पता चला कि महर्षि पुलस्त्य के द्वारा श्राप दिए जाने पर उनकी पुत्री गर्भवती हो गई है। इससे वो अत्यंत दुखी हो गए और तुरंत ही अपनी कन्या को साथ में लेकर वो सुमेरु पर्वत पर चले गए। वहां पर उन्होंने महर्षि पुलस्त्य को देखकर उन्हें नमस्कार किया और क्षमा याचना करने लगे। महर्षि तृणबिंदु कहने लगे, हे महर्षि, आप तो साक्षात ब्रह्मा जी के मानस पुत्र हैं। सारे संसार में आपकी कीर्ति है। आप परम दयालु और परम कृपालु हैं। आज मेरी पुत्री के द्वारा अनजाने में ही अपराध हुआ है। वह आपके द्वारा कहे गए कथन से अनजान थी। आप ही के श्राप के कारण आज मेरी पुत्री गर्भवती हो गई है। ये संसार की पहली स्त्री है जो गर्भवती बनी है। अब मेरी पुत्री से कौन विवाह करेगा, इसे तो कलंक लग जाएगा। इसलिए मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ कि आप मेरी कन्या को पत्नी के रूप में ग्रहण कीजिए। मेरी कन्या सर्वगुण संपन्न है, उसके मन में किंचित मात्र भी दोष नहीं है। वह अनजाने में ही आपके श्राप को ग्रहण किया है। यह सदैव ही आपकी सेवा में तत्पर रहेगी। इस प्रकार महर्षि तृणबिंदु ने आदर पूर्वक महर्षि पुलस्त्य से विनती की। तृणबिंदु के आदर सत्कार और स्तुति से महर्षि पुलस्त्य प्रसन्न हुए और मेनका को दिए गए श्राप से उन्हें बड़ा ही दुख हुआ। फिर उन्होंने ऋषि तृणबिंदु को आश्वासन देते हुए कहा, मुनिवर, मैं आपकी स्तुति से अत्यंत प्रसन्न हूँ। मेरे ही श्राप के कारण तुम्हारी कन्या गर्भवती हुई है, इसलिए मैं तुम्हारी कन्या को मेरी पत्नी के रूप में ग्रहण करता हूँ। इस प्रकार महर्षि पुलस्त्य ने तृणबिंदु की कन्या को पत्नी के रूप में स्वीकार किया। तदनंतर तृणबिंदु की कन्या महर्षि के साथ उनके आश्रम में ही रहने लगी और दिन रात सच्चे हृदय से उनकी सेवा करने लगी। महर्षि पुलस्त्य मेनका के निस्वार्थ सेवा, पतिव्रता धर्म और भक्ति से अत्यंत प्रसन्न हुए और उनसे कहा कि हे देवी, मैं तुम्हारी सेवा और भक्ति से अत्यंत प्रसन्न हूँ। मैं तुम्हें मेरे ही समान पुत्र की प्राप्ति होने का वरदान देता हूँ। जिस समय तुम मेरे सामने आई थी उस समय मैं वेदों का पाठ कर रहा था और तुमने वेदों का श्रवण भी किया है, इसीलिए तुम्हारा पुत्र चारों वेदों का जानकार होगा।
और समस्त संसारों को वेदों का ज्ञान प्रदान करेगा तुम्हारा ये पुत्र। तुम्हारा ये पुत्र सारे संसार में विश्वा के नाम से प्रसिद्ध होगा। फिर कुछ समय के उपरांत देवी मेनका ने एक अत्यंत गुणवान पुत्र को जन्म दिया। महर्षि पुलस्त्य के कथन अनुसार उस पुत्र का नाम विश्वा रखा गया। विश्वा अपने पिता महर्षि पुलस्त्य के समान ही विद्वान, सत्यवादी और धर्म के पालन करने वाले थे। उनकी ख्याति संपूर्ण विश्व में हुई। उनकी कीर्ति और महानता को देखते हुए महर्षि भारद्वाज ने अपनी पुत्री का विवाह उनके साथ कर दिया। फिर मुनि विश्वा की पत्नी उर्मिला के गर्भ से एक पुत्र का जन्म हुआ, जिसका नाम वे श्रवण रखा गया। वे श्रवण का ही एक नाम कुबेर है। कुबेर जी ने ब्रह्मा जी को प्रसन्न करने के लिए कठोर तपस्या की। फिर कुबेर की तपस्या से प्रसन्न होकर ब्रह्मदेव ने उन्हें वरदान दिया तथा उन्हें उत्तर दिशा का स्वामी तथा धनयक्ष बना दिया। इसके साथ ही मन की गति से चलने वाला पुष्पक विमान कुबेर को भेंट किया। कुबेर जी धन के स्वामी हैं। गंधमादन पर्वत पे स्थित संपत्ति का चौथा भाग कुबेर जी के ही नियंत्रण में है। कुबेर जी ने उस धन का सोलहवां भाग मनुष्यों को प्रदान किया। महर्षि विश्वा की दूसरी पत्नी का नाम कैकसी था। एक बार भगवान शिव ने माता पार्वती के लिए एक बहुत ही सुंदर महल का निर्माण करवाया था, जिसे लंका नाम दिया गया। उस लंका के गृह प्रवेश के समय भगवान शंकर ने ऋषि विश्वा को भी निमंत्रण दिया हुआ था। ऋषि विश्वा अपनी पत्नी को लेकर लंका के गृह प्रवेश में गए थे। जब भगवान शिव ने ऋषि विश्वा को दान मांगने को कहा, तब ऋषि विश्वा की पत्नी कैकसी ने छल से लंका मांगने पर मजबूर कर दिया और भगवान शिव तो भोलेनाथ है, उन्होंने ऋषि विश्वा को लंका दान में दे दिया, जिससे माता पार्वती को अत्यंत क्रोध आ गया और उन्होंने कैकसी को श्राप देते हुए कहा, आज तुमने मेरे पति से जिस सोने को लंका को मांगा है, एक दिन वही तुम्हारे इस सोने की लंका को जलाकर भस्म कर डालेंगे। जिसके बाद महर्षि विश्वा जी ने भगवान शिव द्वारा प्रदान किए गए लंका को अपने पुत्र कुबेर को प्रदान किए, किंतु बाद में कैकसी के पुत्र रावण ने छीन लिए। लेकिन बाद में त्रेता युग में शिव जी के अवतार हनुमान जी ने सोने के लंका को जलाकर भस्म कर दिया। ब्रह्मदेव कहने लगे, हे देवी, इस प्रकार से महर्षि पुलस्त्य के श्राप के कारण संसार की स्त्रियां गर्भवती होती हैं। मैंने समस्त संसार की महिलाओं को पुरुषों से भी ज्यादा सहनशीलता प्रदान किया है। महिलाओं को सहन करने की क्षमता पुरुषों से भी अधिक है, इसलिए स्त्री की रचना करने में मुझे सबसे अधिक समय लगा। हे देवी, गर्भ धारण करना स्त्रियों के लिए श्राप रूपी वरदान ही है। मैंने स्त्रियों के अंदर ममता और प्रेम का भाव डाल दिया, इससे स्त्रियां अपने बालक का लालन पालन कर सके।
इस संसार में स्त्रियों की तुलना किसी से भी नहीं की जा सकती है। स्त्रियां ही इस संसार की आधार है, इसलिए इस संसार की सर्वश्रेष्ठ रचना स्त्रियों को ही कहा गया है। तो दोस्तों, इस प्रकार से महर्षि पुलस्त्य के श्राप के कारण ही संसार की सभी स्त्रियां गर्भवती होती है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।